Haryana at 9 PM news channel में आपका स्वागत है। आइए आपको कराते हैं खबरों से update. Kharkhoda crime update. Sisana गांव में एक युवक नशे की हालत में एक महिला के घर घुस गया। महिला ने एक हज़ार इक्यानवे पर पुलिस को तत्काल सूचना दी। पुलिस ने आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। जानकारी के मुताबिक एक युवक सिसाना गांव में गली में अपनी मोटरसाइकिल को खड़ा करके नशे की हालत में घर में घुस गया, जिसे महिला ने डंडे मारकर बाहर कर दिया। वह पुलिस कंट्रोल रूम को सूचित किया। आरोपी मोटरसाइकिल वहीं पर छोड़कर फरार हो गया। मोटरसाइकिल को पुलिस के हवाले कर दिया गया है। पुलिस ने मामला दर्ज कर मामले की छानबीन शुरू कर दी है। बहादुरगढ़ से किराए पर ली और खरखुदा में पिस्तौल के बल पर छीनी गाड़ी। बहादुरगढ़ स्थित हनुमान मंदिर से खरखुदा के लिए तीन युवकों ने एक गाड़ी को किराए पर लिया और खरखुदा के मटिंडू रोहाना के बीच खेतों में पिस्तौल के बल पर गाड़ी को छीन लिया। गाड़ी संचालक अशोक कुमार ने मामले की शिकायत पुलिस को दी है। पुलिस ने मामला दर्ज कर मामले की छानबीन शुरू कर दी है। पीड़ित बहादुरगढ़ के नहरा नहारी मार्ग पर रहने वाले अशोक कुमार ने पुलिस को शिकायत दी है कि वह बहादुरगढ़ में टैक्सी स्टैंड पर खड़ा हुआ था, जहां पर तीन युवक आए और उन्होंने खरखुदा के लिए गाड़ी को बुक किया। उनसे आठ सौ रुपये किराया बताया गया, जिन्होंने 750 में फिक्स किया, जिसके बाद वाया सैदपुर होते हुए खरखुदा पहुंच गए। तीनों युवकों ने कहा कि उन्हें रोहना गांव में जाना है। उसने कहा कि उसे रास्ता नहीं मालूम, जिसके बाद तीनों में से एक ने कहा कि रास्ता वे बता देंगे। इसके बाद उसे छिनौली मटिंडू के रास्ते ले गए। जब रोहना मार्ग आया तो थोड़ा आगे चलकर उन्होंने गाड़ी की चाबी निकाल ली और पिस्तौल के बल पर उसे नीचे उतार दिया। मामले की शिकायत पुलिस को दी गई है। पुलिस ने मामला दर्ज कर मामले की छानबीन शुरू कर दी है। सोहटी गांव निवासी रामनिवास ने पुलिस को शिकायत दी है कि उसकी पत्नी सात अक्टूबर से घर से लापता है। शिकायतकर्ता का कहना है कि पिछले सप्ताह से वह खुद तलाशता रहा है, लेकिन कहीं पर भी उसका कोई सुराग नहीं मिला तो मामले की शिकायत पुलिस को दी गई है। पुलिस मामले की छानबीन कर रही है। सिर में ईंट मारी, दाएं हाथ का अंगूठा तोड़ा, पुलिस को दी शिकायत। गोपालपुर गांव निवासी प्रीतम ने खरखुदा पुलिस को शिकायत दी है कि उसके पड़ोसियों ने उसके साथ मारपिटाई की और उसके सिर में ईंट से हमला किया। इस झगड़े में उसका दाएं हाथ का अंगूठा भी तोड़ा गया। उसे जान से मारने की धमकी दी और गाली गलौज की है। पुलिस ने प्रीतम के बयान पर गांव की दो महिलाओं सहित पांच के खिलाफ विभिन्न धाराओं के चलते मामला दर्ज कर मामले की छानबीन शुरू कर दी है। इंश्योरेंस कंपनी की एजेंट को पीटा, मामला दर्ज। एचडीएफसी बैंक के लाइफ इंश्योरेंस विभाग में कार्यरत एक व्यक्ति चंद्रजीत ने पिनाना निवासी एक व्यक्ति पर अपने साथियों के साथ मिलकर उसके साथ मारपीट करने का आरोप लगाया है। चंद्रजीत का कहना है कि बस स्टैंड पर हुए हमले के दौरान चंद्रजीत ने बस स्टैंड के कमरे में छिपकर खुद को बचाया। शिकायत पर पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है। रिढ़ाव निवासी चंद्रजीत का कहना है कि वह एचडीएफसी बैंक में लाइफ इंश्योरेंस विभाग में काम करने के साथ ही एक अन्य कंपनी केबीसीएल कंपनी में भी काम करता है, जिसमें वह खुद को अपने भी वार्षिक पंद्रह हजार रुपये जमा करवाता था। वहीं पिनाना निवासी सतपाल ने भी इसी कंपनी में पिचहत्तर हज़ार रुपये जमा करवाए हुए थे, लेकिन हाल समय में यह कंपनी बंद पड़ी हुई है। ऐसे में सतपाल उस पर आरोप लगाता रहा था कि तूने उसके पैसे इस कंपनी में फंसवाए हैं और उससे रंजिश बनाए हुए था।
चंद्रजीत का कहना है कि वह गुरुग्राम के लिए निकला था और सुबह करीब सात बजे जब खरखौदा के बस स्टैंड पर पहुंचा तो सतपाल अपने साथियों के साथ बस स्टैंड पर पहुंच गया और सभी ने हाथ में लिए हुए डंडों से उस पर हमला कर दिया। वह भाग भागकर बस स्टैंड में बने कमरे में जा छिपा और दरवाज़ा बंद कर लिया। इसके बाद मौके पर कर्मचारियों के आ जाने से आरोपी मौके से फरार हो गए। चंद्रजीत का कहना है कि इससे पहले भी आरोपी उसके घर पर आकर उसे जान से मारने की धमकी दे चुका है। शिकायत पर पुलिस ने आरोपियों पर मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। लगातार खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Haryana at 9 PM news channel. नमस्कार।